नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का STUDY IAS की एक और नई वीडियो में। और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा Venus Mission 2024 के बारे में, जिसे आप लोग जानते हैं शुक्रयान के नाम से। आप लोग को पता होगा भारत ने यहाँ पे मंगलयान इतना सक्सेसफुली यहाँ पे करा था और उसके बाद अब भारत चाहता है कि वो Venus पे भी यहाँ पे अपनी रिसर्च और अपना जो मिशन है इसे सक्सेसफुली टेस्ट करे और आप कह सकते हैं सक्सेसफुली एग्जीक्यूट भी कर सके। देखिए दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे मिशन Venus के बारे में, जो कि आप कह सकते हैं ISRO की तरफ से बताया गया कि 2024 में उस मिशन को आप कह सकते हैं हमें सामने को देखने को मिलेगा, मतलब कि लॉन्च वो होगा 2024 के अंदर। ओके, अब देखिए दोस्तों, आप लोग को बता दूं कि अनअकैडमी पे चल रहा है ऑफर जो कि रहेगा 11 मई तक। अगर आप लोग हमारा कोड यूज़ करेंगे तो आप लोग को बेनिफिट्स भी देखने को मिलेंगे। साथ ही अनअकैडमी लाइट है, तो अगर आपका कोई एक पर्टिकुलर वीक एरिया है और आपको सिर्फ उसकी प्रिपरेशन करनी है तो वो भी आप कर सकते हैं अनअकैडमी के साथ। और दोस्तों 0% की ई एम आई अवेलेबल है। 15 मई को दोस्तों आप लोग का होने वाला है अनअकैडमी अल्ट्रा कॉम्बैक्ट, जहां पे आप लोग एनरोल कर सकते हैं। एनरोल करते वक्त हमारा जो कोड है STUDY IAS, उसे जरूर यूज़ कीजिएगा। अब देखिए दोस्तों, आप लोग के लिए यहाँ पे free comprehensive interview guidance programme भी लाया गया है, जिनसे कि आपको कहीं ना कहीं आपकी प्रिपरेशन के दौरान काफ़ी मदद मिलेगी और एक जो माइंडसेट है उसे बिल्ड करने में आपकी हेल्प भी होगी। तो चलिए दोस्तों, अब डिस्कस करते हैं अपनी न्यूज़ को। अगर हम लोग बात करें यहाँ पे हमारे जो नए चेयरमैन हैं ISRO के, उन्होंने यहाँ पे अनाउंस करा है कि एक्सपेक्टेशन बताई है उन्होंने कि जो Venus mission है उसे लॉन्च कर दिया जाएगा दिसंबर 2024 तक। और एम है दोस्तों मिशन का ये कि, कि हमें स्टडी करनी है Venus के atmosphere को, toxic corrosive जो नेचर है उसका, जो क्लाउड वगैरह का है, sulfuric acid जो कवर पूरा प्लेनेट sulfuric acid से कवर हुआ है, उसके बारे में हमें अपनी रिसर्च और जो भी आप कह सकते हैं अपनी जो पढ़ाई पढ़ाई बता रहा हूँ आपको, बेसिकली स्टडी करनी है उसकी, जिससे कि हमें पता लग सके कि आखिर Venus का atmosphere कैसा है। ये जानने में हमें काफ़ी मदद मिलेगी। जो NASA है दोस्तों, उसने भी अपने दो नए robotic mission DaVinci Plus और जो Veritas है इसे भी बताया है, जो कि सिर्फ और सिर्फ Venus के लिए लाए गए हैं। ओके, अब इस तरीके से ये आपको देखने को मिल रहा है कि एक तरफ NASA का भी प्रोजेक्ट है और हमारा आप कह सकते हैं जो इंडिया है, इंडिया का भी अपना प्रोजेक्ट है जिसका नाम है यहाँ पे शुक्रयान। की ऑब्जेक्टिव की बात करें तो देखिए दोस्तों, इन्वेस्टिगेशन रहेगी सरफेस प्रोसेस की, ओके, सैलो सब सरफेस स्ट्रेटिग्राफी के बारे में। और एक और बात दोस्तों, यहाँ पे कोई प्रायर ऑब्जर्वेशन नहीं रहेगी सब सरफेस की, Venus जो भी अब तक डन हुई है उससे पहले नहीं हुई है, तो इसलिए बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। स्ट्रेटिग्राफी जो है वो एक ब्रांच है जियोलॉजी की, जो कि आप कह सकते हैं बात करती है रॉक लेयर्स के बारे में, लेयरिंग के बारे में। और हमें यहाँ पे स्टडी करनी है स्ट्रक्चर के बारे में, कंपोजिशन के बारे में, डायनेमिक्स के बारे में, atmosphere के। इन्वेस्टिगेशन होगी दोस्तों सोलर विंड इंटरेक्शन की, जो कि आप कह सकते हैं Venus आयनोस्फीयर में रहता है, उसके बारे में भी हमें जानने को काफ़ी आप कह सकते हैं हेल्प रहने वाली है।
अगर दोस्तों सिग्निफिकेंस की बात करें तो हम यहाँ पे लर्न करेंगे कि आखिर कैसे अर्थ की तरह एक प्लेनेट है जो कि इवॉल्व हुआ है और उसकी कैसी कंडीशन है जो कि आप कह सकते हैं अर्थ साइज्ड एक्सोप्लैनेट की तरह रही है। एक ऐसा प्लेनेट जो कि आप कह सकते हैं सन के साथ हमारी एक और ऑर्बिट जो है उस वहाँ घूमता है। हमें दोस्तों ये मदद होगी कि हम लोग कैसे मॉडलर कर सकते हैं, अर्थ क्लाइमेट को सर्व कर सकते हैं, कॉशनरी टेल को, और कितनी ड्रामेटिकली आप कह सकते हैं प्लेनेट आप कह सकते हैं जो अपना क्लाइमेट है उसे चेंज करता है। ये सब जानने में हमें मदद मिलेगी इस पूरे मिशन के दौरान। चैलेंजेस की बात करें दोस्तों तो ये जो मिशन है दोस्तों ये Venus ऑफर कर रहा है काफ़ी अलग अलग challenges as compare to Mars. Thick atmosphere है दोस्तों उसका, सरफेस एक्टिविटी उसकी अलग है, कॉम्प्लेक्स प्लेनेट है। और एक और बात दोस्तों बताऊं कि हमें डीपर अंडरस्टैंडिंग मिलेगी इंस्ट्रूमेंट के बारे में, जो कि आप कह सकते हैं हमें और अच्छे से जानने को मिलेगा अगर हम लोग atmosphere के डीप थ्रू जाते हैं, हमें और अच्छे से जो जानकारी है ये मिलेंगी। लेकिन दोस्तों एक और दिक्कत थी कि उसकी अंडरस्टैंडिंग के लिए हमें यहाँ पे काफ़ी सारे इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत थी, तो उस इंस्ट्रूमेंट में भी हमें दिक्कत मिल सकती है। एक दोस्तों ऐसा इंस्ट्रूमेंट है स्पेस एजेंसी के द्वारा जो कि वो प्लान कर रहे हैं और वो लोग यूज़ करेंगे स्पेसक्राफ्ट में हाई रेजोल्यूशन के सिंथेटिक अपर्चर रेडार को, जो कि एग्जामिन करेगा Venus के सरफेस को, क्लाउड्स वगैरह को, जो भी प्लैनेट के वगैरह में है उसकी विजिबिलिटी के बारे में। ये टेक्निक रहेगी दोस्तों जिससे कि हम लोग प्रोड्यूस कर सकते हैं हाई रेजोल्यूशन इमेज को, जिससे कि हम लोग एक प्रिसाइज और एक रेडार पेनिट्रेट क्लाउड वगैरह डार्कनेस को भी हटा के उसके अलावा हम लोग दिन या रात में कभी भी जो डेटा है उसे कलेक्ट कर सकते हैं। देखिए दोस्तों कुछ ऐसे मिशन है यूएस के द्वारा, रशिया के द्वारा, जापान के द्वारा, यूरोप के द्वारा। यूरोप का दोस्तों Venus एक्सप्रेस है 2005 में, अकतोसा की जो है ये 2015 वाला रह गया, रशिया का वीनेरा, वेगस, और यूएस में आपका मरीनरी और आपका प्यानर जो है, ये सारे कुछ मिशन है जो कि इन्होंने Venus पे भेजे हैं। ये देखिए दोस्तों सोलर सिस्टम हो गया हमारा, और यहाँ पे आप लोग को Venus देखने को मिलेगा। ये हो गया हमारी अर्थ, फिर मर्क्यूरी, इधर मार्स हो गया, जहाँ तक हम लोग अब तक पहुंचे हैं। Venus की बात करें तो इसका जो नाम है ये रोमन की गॉडेस जो कि लव और ब्यूटी को बताते हैं उसके नाम पे रखा गया है। ये सेकंड प्लेनेट है सन से और सिक्स्थ है हमारे सोलर सिस्टम में साइज और मास के हिसाब से। सेकंड ब्राइटेस्ट नेचुरल ऑब्जेक्ट है दोस्तों हमारे नाइट स्काई में मून के बाद, और प्रोबेबली हम लोग ये रीजन बताएंगे क्योंकि ये पहला प्लेनेट है जो कि मोशन प्लॉट, प्लॉटेड आप कह सकते हैं काम करता है स्काई में। और इसको बता दूं कि सेकंड मिलेनियम बीसी से भी पुराना ये प्लेनेट है। अलग काफ़ी सारे और प्लेनेट है हमारे सोलर सिस्टम के अंदर, जैसे Venus हो गया, यूरेनस है, यूरेनस जो कि स्पिन करते हैं क्लॉकवाइज अपने ही एक्सिस में। हॉटेस्ट प्लेनेट तो दोस्तों हमारे सोलर सिस्टम का, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन रही है इसकी कार्बन डाइऑक्साइड में, और ये काम करता है उसे प्रोड्यूस करने में एक इंटेंस ग्रीन हाउस इफेक्ट को। डे दोस्तों Venus में काफ़ी बड़ा आप कह सकते हैं रहता है एक साल के बराबर, और जो Venus है वो काफ़ी टाइम लेता है रोटेट होने में अपने ही एक्सिस में, और जो कंप्लीट ऑर्बिट है उसकी उसमें भी। देखिए 243 अर्थ डेज को मिला के उसका एक रोटेशन होता है, तो लॉन्गेस्ट रोटेशन माना जाता है पूरे सोलर सिस्टम में, जो कि आपको बता दूं कि ओनली two nine, two twenty four point seven earth days से आप कह सकते हैं कंप्लीट होता है एक ऑर्बिट, जब वो सन का करवा देता है उस कंपैरिजन में।
Venus जो है दोस्तों वो अर्थ का ट्विन माना जाता है क्योंकि काफ़ी सारी सिमिलरिटीज़ हैं हमारी मास, साइज वगैरह में, डेंसिटी में, और काफ़ी सारे हमारे जो रिलेटिव लोकेशंस हैं सोलर सिस्टम के वो भी हमें देखने को मिलते हैं। कोई प्लेनेट जो है वो अप्रोच नहीं करता है अर्थ से इतना जितना Venus है दोस्तों, और काफ़ी नियरेस्ट भी माना जाता है। क्लोजेस्ट लार्ज बॉडी है अर्थ से आप कह सकते हैं मून के बाद। Venus जो है दोस्तों वो 90 टाइम जो है वो अर्थ के atmosphere में पे, पे, जो अर्थ का एटमॉस्फेरिक प्रेशर है उससे 90 टाइम्स ज़्यादा उसका एटमॉस्फेरिक प्रेशर हमें देखने को मिलता है, और इसीलिए वहाँ पे जो लाइफ है वो भी आप कह सकते हैं अवेलेबल नहीं है। ओके दोस्तों, तो आई होप कि आपको चीज़ समझ में आ गई होंगी कि मेरा क्या कहने का मतलब है इससे। अगर आपके अभी कोई डाउट है तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। कोई भी तरीके की अगर आपको मदद चाहिए तो बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.